भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने एक पुस्तक के विमोचन कार्यक्रम में विपक्षी दलों और कांग्रेस नेता Rahul Gandhi पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा, द उन ई ई आ कह रही है कि भारत का भविष्य उज्जवल है। हमारी सरकार के कामों की पूरी दुनिया सराहना कर रही है, लेकिन हमारे देश के ही कुछ लोग इस पर सवाल उठाते हैं। जब जब भारत नए कीर्तिमान स्थापित करता है, तब तब कांग्रेस के युवराज Rahul Gandhi को पता नहीं क्या समस्या हो जाती है। भाजपा अध्यक्ष ने Rahul Gandhi पर अमेरिका में दिए गए बयानों पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि हमारे टीकाकरण अभियान को पूरी दुनिया ने देखा, हमारी वैक्सीन को सौ से ज्यादा देशों ने इस्तेमाल किया, सभी ने तारीफ की, लेकिन Rahul Gandhi ने इस पर भी सवाल उठाए। उन्हें विदेशी वैक्सीन पर भरोसा था, लेकिन हमारी वैक्सीन उन्हें पसंद नहीं थी। उन्होंने कहा कि इन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाए, इन्होंने समुदायों को भड़काने का काम किया, इन्होंने समाज को बांटने की कोशिश की। इन सब के बावजूद वे कहते थे कि हम मोहब्बत की दुकान खोल रहे हैं, आपने तो नफरत का मेगा शॉपिंग मॉल खोल रखा है। उन्होंने कहा कि टुकड़े टुकड़े गैंग का साथ देने वालों को दुनिया भी समझती है। इन सभी ने सिर्फ भारत के आत्मविश्वास को कमजोर करने का काम किया है। PM modi का विरोध करते करते ये देश का विरोध करने लगते हैं। उन्होंने कहा कि दुनिया में कहीं भी कुछ भी कहिए, लोग सब जानते हैं। Modi सरकार की नौ साल की उपलब्धि पर पुस्तक के विमोचन कार्यक्रम में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा कि दो हज़ार चौदह से पहले के दौर और दो हज़ार चौदह के बाद के दौर में जमीन आसमान अंतर है। लोगों का मानना था कि कुछ भी नहीं बदलेगा और भ्रष्टाचार सब जगह होगा, हम सुधरने वाले नहीं हैं। यह देश की मानसिकता बन गई थी। हमारे देश की गिनती भ्रष्ट देशों में होती थी। कोई नेतृत्व, इरादा या नीति नहीं थी। हालांकि लोगों ने भाजपा को वोट दिया और दो हज़ार चौदह में भारत को एक ऐसा नेतृत्व मिला जो भारत को आगे बढ़ा रहा है। सरकार के कामकाज का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि इस पुस्तक अमृतकाल की ओर में लेखकों ने बहुत सारगर्भित और संक्षिप्त रूप से पिछले नाइन वर्ष के कामकाज को रखने का प्रयास किया है। एक तरीके से ये गागर में सागर है, क्योंकि नाइन साल में जितने काम किए गए हैं उस पर चर्चा करें तो एक ग्रंथ बन जाएगा। इसके लिए मैं आप सबको बधाई देता हूं। JP Nadda ने कहा कि आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो आज भारत ब्रिटेन को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। ऋषि सुनक कहते हैं कि वह दिन दूर नहीं जब भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगा। उन्होंने कहा कि एक समय था जब भारत के रक्षा मंत्री ने कहा था कि देश के सीमावर्ती गांवों में सड़क न बनाना देश की रणनीति है। इसके विपरीत आज भारत के सीमावर्ती गांवों का विकास किया जा रहा है, वहां सड़क कनेक्टिविटी को मजबूत किया जा रहा है।